नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि vomikind injection का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, vomikind injection को कैसे लगाया जाता है और vomikind injection की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि vomikind injection को लगवाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। वोमिकाइंड एक ब्रांड नेम है। vomikind injection के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन ऑन्डेनसेट्रॉन होता है। vomikind injection का उपयोग उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना और जी मिचलाना आदि समस्याओं को ठीक करने के लिए व रोकने के लिए vomikind injection का उपयोग किया जाता है। किसी सर्जरी से पहले या सर्जरी के बाद भी डॉक्टर उल्टी को आने से रोकने के लिए भी vomikind injection को लगाने की सलाह दे सकता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में vomikind injection की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में vomikind injection की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, शरीर में थकान होना और कब्ज होने की समस्या हो सकती है। और कुछ व्यक्तियों में vomikind injection की वजह से डायरिया यानी दस्त होने की समस्या भी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि vomikind injection को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। vomikind injection को इंट्रामस्क्यूलर और इंट्रावेनसली दोनों ही तरह लगाया जा सकता है। इंट्रामस्क्यूलर यानी मांसपेशियों में और इंट्रावेनसली यानी नसों के द्वारा, लेकिन ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर vomikind injection को केवल इंट्रावेनसली यानी केवल नसों के द्वारा ही लगवाने की सलाह देते हैं। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर वोमिकाइंड 4 एम जी इंजेक्शन को दिन में 3 बार लगाने की सलाह देते हैं, लेकिन vomikind injection की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको vomikind injection को लगवाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि vomikind injection को लगवाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को vomikind injection या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे ऑन्डेनसेट्रॉन आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को vomikind injection को नहीं लगवाना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। वैसे vomikind injection प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए vomikind injection उल्टी को रोकने के लिए व ठीक करने के लिए एक फर्स्ट लाइन ऑप्शन नहीं है। प्रेग्नेंट महिलाओं में उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आदि समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर डोक्सिलामाइन और पायरिडोक्सिन टैबलेट को कॉम्बिनेशन में लेने की सलाह दे सकता है। प्रेग्नेंट महिलाओं को डॉक्टर vomikind injection को लगाने की सलाह तभी देते हैं जब vomikind injection का देना बहुत ही ज़रूरी हो और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए vomikind injection को लगाना सुरक्षित है। इसलिए ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को vomikind injection को लगाने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका vomikind injection से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।